जी तो अगर आप जो है किसी प्रोफेशनल वेडिंग फोटोग्राफर या कैंडिड फोटोग्राफर या जो है पोर्ट्रेट फोटोग्राफर या जो है फैशन फोटोग्राफर से पूछेंगे कि आपको एक बेस्ट लेंस इस तरह का बताएं जिसमें आप जो है हर तरह की फ़ोटोग्राफी जो है वो कर सकें, तो आपको हर तरफ से जो है 85mm 1.4 लेंस जो है इसकी सजेशन जो है मिलेगी। तो आज जो हम इस लेंस से हर तरह की लाइव फोटोग्राफी करके जो है वो देखेंगे कि वाकई ये लेंस जो है बेस्ट है कि नहीं। तो यहाँ पर जो है इस लेंस को मैं पिछले एक साल से जो है वो यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं इस लेंस से जो है outdoor photoshoot, indoor studio photoshoot, wedding photoshoot, candid photoshoot और नाइट फोटोशूट करके जो है प्रूव करूँगा कि वाकई ये लेंस जो है वर्ल्ड का जो है बेस्ट लेंस है। तो यहाँ पर ये फ़र्क नहीं पड़ता आपके पास जो 85mm लेंस है वो कैनन का है, नाइकन का है, सोनी का है या जो है सिग्मा का है, यहाँ पर सिर्फ उसका 1.4 होना जो है वो लाजमी है। तो चलिए जो है लाइव फोटोशूट करके इस लेंस को जो है हम टेस्ट करते हैं। तो आज की वीडियो के हमारे दो स्टेप हैं। पहले स्टेप में आप लोगों को इस लेंस के जो है फोर बेनिफिट बताऊंगा और दूसरे स्टेप में आप लोगों को इस लेंस के जो है वो टू फॉल्ट बताऊंगा जो कि आपको जो है फेस करने पड़ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इसके फॉल्ट की और बेनिफिट्स की बात करते हैं।
तो इस लेंस का सबसे पहला बेनिफिट जो आपको मिलता है वो ये है कि आप जो है इस लेंस से बहुत अच्छी कैंडिड फोटोग्राफी जो है वो कर सकती हैं। वेडिंग फोटोग्राफर्स के लिए कैंडिड फोटोग्राफी जो है बहुत मायने रखती है, क्योंकि आजकल जो है वो वेडिंग फोटोग्राफी के अंदर जो है कैंडिड फोटोग्राफी का ही ट्रेंड है। आपके पोजेज वाली जो पिक्चर्स हैं उनको जो है क्लाइंट ज़्यादा पसंद नहीं करता, क्योंकि आपके इंस्टाग्राम के ऊपर जो भी लोग जो है चेक करते हैं ज़्यादा जो है कैंडिड फोटोग्राफी जो उन्हें नज़र आती है वेडिंग की, और जो है वो जो है अच्छी भी लगती है। इस वजह से लोग जो है वो कैंडिड फोटोग्राफी जो है करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो मोशन में था और हमने पिक्चर बनाई, काफ़ी अच्छी जो है इसके इस लेंस से जो है पिक्चर बनकर आई है। सेम इसी तरह आप जो है रनिंग शॉट भी ले सकते हैं, वेडिंग में कैंडिड शॉट भी ले सकते हैं। इसके अलावा जो है अक्सर आजकल आपने देखा होगा ब्राइडल के हम पोज नहीं बनवाते, ज़्यादातर जो है हम ब्राइडल ब्राइड और ग्रूम को कहते हैं कि आप जो है अपने कैंडिड पिक्चर जो है वो हमें निकालने दें। इसमें ये बेनिफिट है आपको, टेक्निकली ये बेनिफिट है कि जब आपका अपर्चर जो है 1.4 पे होता है तो आप जो है शटर स्पीड को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। जितनी ज़्यादा आप शटर स्पीड बढ़ाएंगे उतनी ही अच्छी आप जो है मोशन जो है वो कैप्चर कर सकते हैं। तो ये जो है इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। यहाँ पर मैंने आपको दो पिक्चर जो है बनाकर भी दिखा दी हैं। तो आप जो है रनिंग वाले पोज जो है बहुत अच्छे तरीके से ले सकते हैं। इसके अलावा कैंडिड पोज जो है बहुत अच्छे से ले सकते हैं। तो Wedding Photography के लिए बेस्ट लेंस है। तो यहाँ पर इस लेंस का जो दूसरा बेनिफिट ये है कि आपको जो इस लेंस से बहुत अच्छा ब्लर एंड बोके देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है वेडिंग फोटोग्राफी के अंदर, बल्कि हर तरह की फोटोग्राफी के अंदर जो है ब्लर एंड बोके बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है मैं इसे फुल फ्रेम जो है कैमरे के ऊपर यूज़ कर रहा हूँ, जेड फाइव के ऊपर।
अगर आप किसी इसी किसी क्रॉप सेंसर कैमरे के ऊपर यूज़ करेंगे इस लेंस को तो इसकी जो है फोकल लेंथ बढ़ जाएगी। इसकी फोकल लेंथ जो है तकरीबन 105 mm तक चली जाती है, जिससे जो है आपका ब्लर एंड बुके और ज़्यादा बढ़ जाता है और आपकी पिक्चर जो है और ज़्यादा अच्छी जो निकल कर आती है। तो यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर थोड़ी सी लाइट पीछे अवेलेबल थी, फिर भी उसने देखें काफ़ी अच्छे ब्लर एंड बुके पीछे दे दी हैं, जिससे आपकी पिक्चर जो है बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर चाहे आप जो है आपकी पिक्चर जो है फुल हो, चाहे हाफ हो, चाहे क्लोजअप हो, आपको ब्लर एंड बुके इसके जो है लेंस से काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर आपके पास कोई एफ फोर लेंस है तो आपका ब्लर एंड बुके इतना अच्छा नहीं आता। तो इसका दो फैक्टर हैं इसके अंदर, इसकी फोकल लेंथ 85mm होने की वजह से और इसका अपर्चर जो है 1.4 होने की वजह से आपको जो है बहुत अच्छी पिक्चर जो है वो निकल कर आती हैं, जो कि फुल प्रोफेशनल लगती हैं और क्लाइंट को जो है वो चीज़ काफ़ी अच्छी लगती है, क्योंकि क्लाइंट ने मोबाइल में जो है पिक्चर बनानी देखी होती है तो वहाँ पर जब ब्लर एंड बुके इतना एक्यूरेट नहीं होता। जब वो ये पिक्चर्स देखते हैं काफ़ी अच्छी और एक्यूरेट ब्लर एंड बुके वाली, तो क्लाइंट जो है बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाता है। तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर अगर हम जो है सारी फोटोग्राफी को देखें तो हम वेडिंग फोटोग्राफी ज़्यादातर इंडोर में करते हैं। तो इंडोर में आपकी जितनी भी लाइट्स होती हैं उनके जो है आपको बुके बनाने होते हैं, तो आपका जो है यही लेंस जो है बुके मास्टर जो है वो हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है इसकी फोकल लेंथ काफ़ी अच्छी है, जिसकी वजह से आप जो है इसको हर तरह के इन्वायरमेंट के अंदर जो है वो यूज़ कर सकते हैं और जो है बहुत अच्छे ब्लर एंड बुके जो है वो ला सकते हैं। यहाँ पर ये जो है हमने जो है एक रूम के अंदर जो है पिक्चर्स बनाई हैं और आप देखें एक रूम के अंदर इसकी फोकल लेंथ से आप जो है काफ़ी अच्छे जो है ब्लर एंड बुके दे सकते हैं। जो यहाँ पर इसके बैकग्राउंड के ऊपर जो है आ, मैंने फेरी लाइट्स जो है वो यूज़ की हैं। अगर आप जो है वेडिंग फ़ोटोग्राफ़र हैं तो आप जो है फेरी लाइट्स को बाय कर लें। यहाँ पर ये जो है आपकी बैटरी के साथ जो है वो चल जाती हैं। आप जो है ब्राइडल को पकड़ा दें या ब्राइडल के पीछे किसी तरह एडजस्ट कर दें तो आप जो है अपने आर्टिफिशियल जो है बहुत अच्छे ब्लर एंड बुके जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। जैसा कि हमने यहाँ पे किए हैं, यहाँ पर जो रूम में पीछे कोई भी लाइट नहीं थी, हमने जो अपने आर्टिफिशियल बुके क्रिएट करके इस पिक्चर को इंटरेस्टिंग जो है वो बनाया है। तो यहाँ पर जो है इस लेंस का तीसरा बेनिफिट ये है कि ये लेंस जो है काफ़ी वर्सटाइल लेंस है। आप इससे जो है हर तरह की फ़ोटोग्राफी जो है वो कर सकते हैं, fashion photography, wedding photography, candid photography, इसके अलावा क्लोज़अप, वेडिंग शूट, हर तरह की आप बर्थडे शूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दूसरा इसका बेनिफिट ये है कि आप जो है लो लाइट में यूज़ कर सकते हैं, सन लाइट में भी यूज़ कर सकते हैं, आप जो है किसी तरह की लाइट में भी जो है इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो पिक्चर है काफ़ी ज़्यादा लो लाइट के अंदर जो है मैंने बनाई है, काफ़ी अच्छी निकल कर आई है इस लेंस से। अगर यहाँ पर सत्तर दो सौ लेंस होता तो उससे इतनी अच्छी पिक्चर नहीं आनी थी, क्योंकि I S O जो है वो ज़्यादा बढ़ जाना था, जिसकी वजह से जो है पिक्चर ख़राब हो जानी थी। तो यहाँ पर आपको ये भी बड़ा बेनिफिट मिलता है कि आप जो है किसी तरह की लाइट में भी जो है शूट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है नाइट है और यहाँ पर जो मैं फ्लैश लाइट नहीं यूज़ कर रहा, मैं जो है इसका मॉडलिंग लैंप जो है वो यूज़ कर रहा हूँ, जो कि आपका बीएम के अंदर छोटा सा बल्ब आता है उसको ही मैं यूज़ करके जो है पिक्चर बना रहा हूँ। अब, अब बात करने का मकसद ये है कि आप जो है अगर आप इंडोर में शूट कर रहे हैं या जो है आप नाइट में शूट कर रहे हैं तो आपको जो है किसी एक्सटर्नल लाइट की ज़रूरत है ही नहीं, आपको फ्लैश की ज़रूरत नहीं है। आप जो अपनी जो अवेलेबल लाइट है उसी के साथ जो है शूट कर सकते हैं। उसमें यह है कि आ, ये जो हमारा कैमरा है इसका थोड़ा सा आपको आईएसओ बढ़ाना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर जो हमने थोड़ा सा आईएसओ बढ़ाया और थोड़ी सी शटर स्पीड को हम जो है वन हंड्रेड से नीचे लेके गए हैं और पिक्चर जो है काफ़ी अच्छी आनी शुरू हो गई है। तो यहाँ पर आप जो है अगर आप ये लेंस बाय करते हैं तो आपको फ्लैश की ज़रूरत नहीं है, आप जो है इससे वैसे ही बहुत अच्छी जो है कैंडिड फोटोग्राफी, हर तरह की फोटोग्राफी जो है कर सकते हैं, लो लाइट में भी और नाइट में भी। तो यहाँ पर इस लेंस का जो फोर्थ बड़ा बेनिफिट ये है कि यहाँ पर आप जो है इस लेंस से लो लाइट फोटोग्राफी जो है बहुत अच्छी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा ऑब्जेक्ट जो है उसके ऊपर ज़रा भी लाइट नहीं पड़ रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारे पास फ्लैश भी नहीं है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लो लाइट है, फिर भी हम जो है काफ़ी अच्छी पिक्चर जो है इस, इससे निकाल रहे हैं। आप देख सकते हैं पिक्चर को जो हम एडिट करके काफ़ी बेहतर जो है बना सकते हैं। अगर आप जो है ये लेंस बाय कर लेते हैं तो आपको जो है किसी भी लाइट को कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर होता ही है कि वेडिंग फोटोग्राफी में हमें बहुत ज़्यादा लाइट्स जो है वो यूज़ करनी पड़ती हैं, हमें दो फ्लैशेज या जो है मिनिमम वन फ्लैश तो अपने पास जो है रखनी पड़ती है। तो यहाँ पर फ्लैश के अलावा हमें जो है गोडॉक्स की बी एम जैसी लाइट्स जो है वो कैरी करनी पड़ती हैं। अगर आप जो है इन सारी लाइट से जान छुड़वाना चाहते हैं तो आप जो है ये वाला लेंस जो है बाय कर सकते हैं। इसके साथ कोई अच्छी बॉडी जब आप बाय कर लेते हैं फिर आपको जो है किसी लाइट की ज़रूरत नहीं रहती। आप जो है बस एक बेबी लाइट ले लें या आप जो है अवेलेबल जो लाइट है उसके अंदर ही काफ़ी अच्छी जो है वो पिक्चर जो है बना सकते हैं। यहाँ पर ये जो है हम लो लाइट में मैंने आपको काम करके दिखा दिया। यहाँ पर देखें हमने फ्लैश लाइट नहीं यूज़ की, यहाँ पर सिंपल जो है जो बी एम लाइट होती है उसका जो मॉडलिंग लैंप है वो यूज़ किया, उससे काफ़ी अच्छी पिक्चर जो निकल कर आ गई है। और सेम इसी तरह जब आप आउटडोर में होते हैं, शाम का टाइम होता है, पाँच छः सात बजे का टाइम होता है, काफ़ी ज़्यादा लो लाइट हो जाती है, तब भी आपकी पिक्चर जो है अगर आप किसी और लेंस से बनाएंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा जो है आपके उसके ऊपर शेडोज़ आएंगे और पिक्चर अच्छी नहीं आएगी। I S O भी काफ़ी बढ़ाना पड़ेगा। इस लेंस में आपको ये बेनिफिट मिलता है कि आप लो लाइट में इसका I S O थोड़ा सा बढ़ा के जो है शटर स्पीड को थोड़ा सा कम करके जो है आप बहुत अच्छी पिक्चर जो है वो ले सकते हैं। बिल्कुल फील नहीं होगा कि ये जो है वो पिक्चर काफ़ी लो लाइट में ली गई है। तो जहाँ पर जो है इस लेंस के इतने ज़्यादा जो है बेनिफिट हैं, वहाँ पर जो है इसके कुछ फॉल्ट भी हैं। उन्हें हम जो है टेक्निकली फॉल्ट तो नहीं कहेंगे, प्रॉब्लम्स कह सकते हैं जो कि आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। तो यहाँ पर आपने देखा जो पहली पिक्चर हमने बनाई है हमने क्लोज़अप बनाई है। यहाँ पर जो है हम इस लेंस से एक रूम के अंदर जो है वो फुल पिक्चर नहीं बना सकते क्योंकि इसकी फोकल लेंथ ज़्यादा होती है और रूम में आपको पता है आपको काफ़ी दूर जाना पड़ता है अपने ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट से अगर आपने फुल पिक्चर बनानी है। तो अगर आप किसी रूम में शूट करें या आप जो है कंजस्टेड प्लेस के ऊपर शूट करें, जैसा कि यहाँ पर देखें ये रूम से बाहर खड़े होकर मैं पिक्चर बना रहा हूँ, फिर भी मैं जो है एक हाफ पिक्चर या पोर्ट्रेट ले पा रहा हूँ, मैं यहाँ पर फुल पिक्चर नहीं ले पा रहा। तो यहाँ पर ये जो है आपको इसकी प्रॉब्लम जो है वो देखने को पड़ सकती है। अगर आप जो है 35 यहाँ पर यूज़ करते हैं, 50 यूज़ करते हैं तो आप फुल पिक्चर भी बना सकते थे, लेकिन जो है आप जो है इस लेंस से जो है फुल पिक्चर जो है नहीं ले सकते अगर आपके पास जो है जगह कम है। तो यहाँ पर दूसरा आपको इसका जो है एक प्रॉब्लम देखने को आती है वो ये है कि यहाँ पर ये लेंस जो है काफ़ी ज़्यादा शेक भी करता है। अगर आपका जो हैंड है वो थोड़ा सा भी शेक हो जाए तो आपकी पिक्चर जो है वो शेक होने के चांसेस हो जाते हैं। इसी वजह से कुछ फोटोग्राफर जो इसके पर्चों को 1.6 पे या 1.8 पे रख के यूज़ करते हैं, जो कि मुझे जो है पर्सनली अच्छा नहीं लगता। तो आप जब अपने हैंड को इतना मजबूत बनाएं कि जब आप इसको पकड़ें तो आप जो है बिल्कुल ट्राईपोड की तरह जो है वो काम करें, तो फिर जो आपकी 1.4 के ऊपर भी काफ़ी अच्छी पिक्चर जो है वो आ सकती हैं।
तो आज की वीडियो यही तक थी, अगली वीडियो तक के लिए बाय।